Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों यूपीएससी 2019 के प्रीलिम्स में geography environment सेक्शन से टोटल 28 क्वेश्चन पूछे गए थे। उसमें से ऑलरेडी हम लोग 10 यहाँ पे जो क्वेश्चन है उसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग नेक्स्ट हमारे जो 5 क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज का हमारा पहला प्रश्न है यहाँ पे, in the context of which one of the following are the terms pyrolysis and plasma gasification mentioned. देखो प्लाज्मा आपको पता होना चाहिए, प्लाज्मा हमारी फोर्थ जो फॉर्म ऑफ आप बोल सकते हो कि जो पदार्थ होते हैं उसके फोर्थ फॉर्म है प्लाज्मा। और ये हमारी साइरोलिसिस प्लाज्मा गैसिफिकेशन, ये हमारी जो वेस्ट होती है, जो ई वेस्ट होती है, वेस्ट होती है, उसको एनर्जी में ट्रांसफ़र करने के लिए यूज किया जाता है। बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पर आ, जो हमारी वेस्ट होती है उसको डिफरेंट गैसेस में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो वेस्ट टू एनर्जी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है हमारी ये टॉपिक, ठीक है। तो वन का डी हमारा आंसर हो जाएगा। आज का दूसरा यहाँ पे प्रश्न है दोस्तों, which of the following are the Agast Agasthyamala biosphere reserve, ठीक है। तो अगस्त्यमला जो बायोस्फीयर रिजर्व है, आपको पता होना चाहिए कि बायोस्फीयर जो ये रिजर्व है सबसे सदर मोस्ट पार्ट में हमारी लोकेटेड है। और वेस्टर्न घाट की जो सदर मोस्ट है, केरला और तमिलनाडु की बाउंड्री वाला, वो हमारी अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। तो आप यदि ऑप्शन को आप देखोगे, ठीक है, तो वैसे इसका आंसर तो हमारा ए हो जाएगा, बट वैसे ऑप्शन को आप नेग्लेक्ट करने की कोशिश करोगे तो देखोगे साइलेंट वैली नेशनल पार्क, ये भी हमारी वेस्टर्न घाट का पार्ट है, बट ये आपको कहाँ मिलेंगी, साइलेंट वैली जो नेशनल पार्क है नीलगिरी, नीलगिरी हिल में मिलेंगे। और लेकिन नीलगिरी हिल आपको सदर्न मोस्ट वेस्टर्न का नहीं है, आपको जहाँ पे कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु का मीटिंग पॉइंट है वहाँ पे साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। तो ये हमारे आंसर बी हमारे गलत हो जाती है। और सी की आप देखोगे तो सी में आप देखोगे तो आ, सी में आप देखोगे कौंडिन्या, ठीक है, कौंडिन्या ये आप देखोगे आंध्र प्रदेश का पार्ट है, तो सी भी हमारी गलत हो जाती है। और डी की आप बात करोगे तो डी में आप देखो नागार्जुन सागर, ये ये भी आपको आंध्र प्रदेश का पार्ट देखने को मिलेगा, तो डी भी हमारा इनकरेक्ट हो जाता है। तो वैसे हमारा अगस्त्यमलाई जो बायोस्फीयर रिजर्व है उसमें आते हैं नेयार, पेपरा और सेंडू Shendurney wildlife sanctuary and Kalakad, Munda.
Thurai national park tiger reserve, ठीक है, ये हमारी आती है Agasthyamala Biosphere Reserve का पार्ट। दो का हमारा ए आंसर हो जाएगा। आ, आज का तीसरा यहाँ पे प्रश्न है दोस्तों, consider the following statement, some species of turtle are herbivorous. देखो हर्बीवोरस ऐसे एनिमल्स होते हैं जो फीडिंग्स प्लांट से करते हैं, ग्रासेस से करते हैं, वो भी हर्बीवोरस में आते हैं। तो टर्टल की कुछ स्पीसीज होती है जो हमारी हर्बी और फीडिंग करते हैं, बिल्कुल ही सही है। दूसरा हमारे सब species of fishes, fish are herbivorous. Fish भी हमारी कुछ स्पीसीज होती है जो, जो छोटे हमारे फिश होते हैं वो हमारी हर्बीवोर्स होते हैं, ठीक है, प्लांट ग्रासेस को वो जो साइटोप्लांटन होती है उसको फीड करती है। दूसरा स्टेटमेंट हमारी सही है। तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पे है some species of marine mammal are herbivorous, बिल्कुल ही सही है। आप देखोगे जो डुगोंग जो सी काउ होती है वो भी हमारी एक मैमल है, वो हर्बीवोर्स है, तो ये भी हमारी तीसरी स्टेटमेंट भी सही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वन टू थ्री तीनों ही सही है, तो आप वैसे भी डी यहाँ पे ऑप्शन को आप ले जा सकते हो। लेकिन यहाँ पे देखो चौथे स्टेटमेंट दिया है some species of snakes are viviparous. Viviparous का मतलब है कि बच्चे को जन्म देना, ठीक है, मैमल टाइप का। आ, तो ये कुछ जो हमारी स्नेक की जो सांपों की स्पीसीज होती है वो हमारी वीवीपेरस होती भी है। तो ये हमारे थ्री का हमारा डी आंसर हो जाएगा। तो आज का चौथा यहाँ पे प्रश्न दोस्तों, consider the following pairs wild life naturally found in. देखो यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको दिया है कि जो वाइल्ड लाइफ है यानी कि पशु है, और राइट साइड में यहाँ दिया है कि रिवर्स का नाम दिया है कि उसका हैबिटेट कौन सा है। तो पहला यहाँ पे दिया है ब्लू फिन मसीर महसीर, ठीक है, ये एक तरह से फिश है जो आप एक तरह से फिश है जो गोल्डन कलर का देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दिया है कावेरी रिवर, बिल्कुल ही सही है क्योंकि ब्लू फिन जो महसीर है वो आपको वेस्टर्न घाट का इंडेमिक है, तो कावेरी रिवर में मिलती है। दूसरी यहाँ पे दिया है इरावड़ी डॉल्फिन चंबल रिवर। देखो चंबल रिवर में हमारी क्या फेमस है, जो घड़ियाल हमारे हैं वो फेमस है। तो चंबल रिवर में इरावली डॉल्फिन नहीं है, इरावली डॉल्फिन आपको वे ऑफ बंगाल में देखने को मिलेंगे। दूसरे स्टेट में हमारी गलत हो जाती है। तो दूसरे को यदि आप हटा दोगे यहाँ पे ए बी और डी हट जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा वन एंड थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लो रस्टी स्पॉटेड जो कैट हैं वो आपको ईस्टर्न घाट में देखने को मिलते हैं। ये बिल्कुल ही आ, सही है क्योंकि रस्टी स्पॉटेड जो कैट है वो आपको पूरे इंडियन सब कंटिनेंट में देखने को मिलते हैं। और ये भी आपको देखने को मिलेंगे आ, जैसे इंडिया, श्रीलंका, नेपाल में आपको देखने मिलते हैं। और ईस्टर्न घाट तो इंडिया में लोकेटेड है, इसलिए आपको तीसरा भी स्टेटमेंट हमारी सही है। तो चौथा का सी हमारा आंसर हो जाएगा।
तो आज का पांचवा यहाँ पे why is there a great concern about the microbeads that are released into environment. देखो microbeads का मतलब यहाँ पे कि जो प्लास्टिक की माइक्रोफॉर्म्स होते हैं, आप अभी आप देखोगे जनरली तो जो हमारी जैसे फेस वॉश होती है उसमें भी आप देखोगे रंग बिरंगे कलर की थोड़ी थोड़ी आपको देखने को मिलेंगे, रंग बिरंगे मॉलिक्यूल्स देखने मिलेंगे, वो भी हमारा microbeads से होती है, ठीक है। तो जो हमारी आप बोल सकते हो मेकअप का जो सामान होता है वो भी हमारे microbeads से बने होते हैं, वो माइक्रो प्लास्टिक होते हैं। माइक्रो प्लास्टिक उनकी जो आप बोल डायमीटर की बात करोगे तो वन एम एम से भी छोटी होती है, ऐसे microbeads होते हैं। तो ये हार्मफुल बहुत ज़्यादा होती है, यदि ये वाटर में चले आते हैं तो वाटर में जैसे मान लो मैरिन में यदि इसको डिस्चार्ज कर दिया जाता है तो जो फिशेस होते हैं डायरेक्टली इसको ईट करते हैं और ईट करते हैं तो ये हमारी आप बोल सकते हो परसिस्टेंट पोल्यूटेंट में आ जाते हैं, वो फूड जो हमारी चैन होती है उसमें इंटर कर कर जाते हैं और ये धीमे धीमे ट्रॉपिक लेवल पे बढ़ते जाते हैं। तो मैरीन जो इकोसिस्टम है उसके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है क्योंकि वाटर में ये वाटर पोल्यूशन हमारे फैलाते हैं microbeads. तो पाँच का हमारा ए आंसर हो जाएगा, they are considered harmful to the marine ecosystem. पाँच का ए हमारा आंसर हो गया। ये हमारा हो गया दोस्तों। यहाँ पे आज हम लोग फाइव क्वेश्चन को डिस्कस किए, तो टोटल अट्ठाईस में हम लोग पंद्रह जो प्रश्न है उसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.